हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू आवर चैनल मल्टी तैलेंटेड ब्रदर्स आज मैं आपको सिखाऊंगा किस तरह से क्यूप का सेंटर चेंज करना है जैसे कि आप देख रहें क्यूप का सेंटर चेंज है अब मैं इसे पहले जैसा कर देता हूं तो हम आपको बता रहा हूं किस तरह से क्यूप का सेंटर चेंज करना है पहले आप कोई भी कलर चून सकते हैं जैसे कि मैं चूनता हूं ब्ल्यू पहले इसके मिडल लेयर को नीचे करिए बाद मैं इसे इस तरह पकड़ कर इसके मिडल लेयर को नीचे करिए तो मुझे यहाँ दो कलर मिला है ब्लू तो मैं इसे ब्लू कलर के हाथ मैच कर दूँगा फिर मुझे यहाँ दो औरेंज कलर मिला है मैं उसे औरेंज कलर के साथ मैच कर दूँगा तो इस तरह से आपका क्यूप का सेंटर चेंज हो जाएगा अब मैं आपको बताऊंगा इसे पहले जैसा कैसे करना है तो फिर से आप कोई भी कलर सुन सकते हैं जैसे कि मैं चुनता हूं रैड और मुझे इस रैड को यहाँ दालना है रैड कलर में सेंटर में तो पहले यह देखना जरूरे यहां कौन सा कलर है यहां ग्रीन कलर है तो यह इस साइड या इस साइड रहेगा तो मुझे लेफ्ट साइड मिला है तो मैं इसे राइट साइड को पुस करूँगा अगर मुझे राइट साइड मिलता तो मैं इसे लेफ्ट साइड को पुस करता मुझे left side मिला है मैं right side पूस करूँगा और फिर इसे white को यहाँ लाना है फिर white match हो जाएगा फिर इस white को white से match करना है फिर इस red को red से match कर दो हुआ है तो इस तरह आपका क्यों फिर से पहले जैसा बन जाएगा कर दो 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 कर दो